नेक्स्ट आपका trackball है, ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस ही है। trackball को आप mouse के ऑल्टरनेटिव के तौर पर यूज़ कर सकते हो। ये भी mouse की तरह दिखता है, लेकिन इसमें ऊपर एक बॉल होती है। mouse और trackball में ये फ़र्क होता है कि mouse में आपको mouse को मूव करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे बॉल को बस मूव करना पड़ता है, trackball जो अपनी जगह रहता है। बाकी जो है काम बिल्कुल जो सेम आप mouse से कर सकते हो वैसे आप trackball से भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है। और इसको एप्लीकेशंस अगर हम देखेंगे वो ज़्यादातर कैड कैम में, कैड मतलब कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन और कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग है। ऐसे वर्क स्टेशन मतलब ऐसे कंप्यूटर जिनमें आपने देखा होगा कि अगर <clears throat> जो आर्किटेक्ट्स होते हैं जो डिज़ाइन बनाते हैं, आपके प्लान बनाते हैं आपके घर का, तो उसके लिए जो सॉफ्टवेयर जो वो यूज़ करते हैं तो वो क्या उनको कैड सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। वैसे ही अगर आप मैन्युफैक्चरिंग में देखोगे तो जब कंप्यूटर यूज़ होगा तो उसको हम कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग कहते हैं। तो ऐसे वर्क स्टेशन में ये यूज़ होता है, या फिर ऐसे कंप्यूटर्स में वो यूज़ होता है, ऐसी एप्लीकेशन, या फिर स्पेशल पर्पज वर्क स्टेशन जैसे आपका एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम जो होता है, या फिर रडार कंसोल्स होते हैं, मतलब ऐसे कंप्यूटर जो रडार को कंट्रोल करते हैं, उनमें जो है आपका trackball यूज़ होता है। अगर हम नॉर्मल mouse को देखेंगे तो उसमें मैंने ऑलरेडी बताया कि उसमें मूव करना पड़ता है पूरे mouse को, लेकिन trackball में सिर्फ आपकी फिंगर्स जो है उनको रोल करना पड़ता है इस बॉल के ऊपर। नेक्स्ट आपकी joystick आती है। joystick भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है, तो इससे भी आप कंट्रोल कर सकते हो कर्सर की मूवमेंट को। ऐसे दिखती है एक joystick, ये गेमिंग में या फिर फ्लाइट सिमुलेटर्स में या फिर कैड कैम सिस्टम्स में ज़्यादातर यूज़ होती है। और यहाँ पे जो है फ़र्क ये है कि अगर मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरा पॉइंटर है, मैं अगर mouse से इसको नीचे लेके जा रहा हूँ, जैसे मैं mouse से mouse को रोकूंगा तो ये पॉइंटर भी रुक जाएगा। लेकिन अगर मैं joystick से इसको नीचे लेके जा रहा हूँ, जैसे मैं joystick को रोकूंगा ये फिर भी नीचे जाता रहेगा। ये एक डिफरेंस है joystick और mouse में। और ये ऑलरेडी मैं बताया। तो joystick जो है इसको आप 360 डिग्री मूव कर सकते हैं। joystick में यूजुअली इस ऊपर इसके कुछ बटन्स भी आते हैं जिनको आप कस्टमाइज कर सकते हो। Light pen is the next device, इसके बारे में ऑलरेडी मैंने बताया था। अगर आपको कुछ ड्राइंग्स बनानी है या फिर आप चाहते हो कि कोई एक मेन्यू है उसमें से कुछ आइटम्स को सिलेक्ट करना है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो। कंप्यूटर स्क्रीन जो है उसके ऊपर एक तरह से आप कह सकते हो कि जैसे पुराने ज़माने के फ़ोन होते थे, जो पहले पहले टच फोन्स आते थे उनमें स्टाइलस आता था। स्टाइलस से आप लाइक वो फिंगर टच नहीं होते थे, उनको आप फिंगर से ऐसे टच करके कंट्रोल नहीं कर सकते, उनमें स्टाइलस आता था। वैसे ही light pen भी एक वैसी ही डिवाइस है। इसका काम यही होता है कि कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर इस उस, उसके पास लेके जाना पड़ता है और उसके ऊपर आप कुछ ड्रॉ कर सकते हो या फिर कुछ आइटम्स को आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये ज़्यादातर पीडीएज में यूज़ होता था, जिन्हें हम पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट्स कहते हैं, जो पुराने ज़माने में आते थे कुछ 10-15 साल पहले। तो ये छोटे स्मार्टफोन की तरह कह सकते हो आप, अर्लियर वर्जन ऑफ स्मार्टफोन आप कह सकते हो, उनमें ज़्यादा यूज़ होता था। तो ये ऐसा light pen दिखता है। तो इससे भी आप क्या कर सकते हो, ये एक पॉइंटिंग डिवाइस ही है, इससे आप कर्सर को जो है कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है।
Next touch screen. Touch screen आपने बहुत यूज़ किया होगा। ये जो है ये फिंगर टिप के ज़रिए या फिर फिंगर्स के ज़रिए आप इन कंप्यूटर को इनपुट दे सकते हो। इसमें क्या होता है कि अगर आप touch screen को देखोगे यहाँ से इंफ्रारेड बीम्स जाती हैं एक कंप्यूटर के यहाँ से और ऊपर से भी नीचे जो है इंफ्रारेड बीम जाती है। जब आप कंप्यूटर स्क्रीन को टच करते हो, जो touch screen होती है, तो वहाँ पे क्या होता है कि वो इंफ्रारेड बीम जो है वो रुक जाती है, ठीक है। तो वहाँ से एक सिग्नल जाती है कि यहाँ पे इस पर्टिकुलर लोकेशन पे कंप्यूटर स्क्रीन को टच किया है। तो ये है mechanism working of touch screen, ठीक है। तो इसको ज़्यादातर यूज़ आपने देखा होगा एटीएम्स में यूज़ होता है, touch screen आते हैं, या फिर सुपर मार्केट्स में आपने देखा होगा कि जब वो बिल जनरेट करते हैं तो वो स्क्रीन होती है जिसपे वो ऐसे टच करके उसके ऊपर उसको कमांड देते हैं और वो बिल will generate करते हैं, ठीक है। तो touch screen भी एक इनपुट डिवाइस ही है। barcode reader और एक डिवाइस है। barcode reader क्या होता है, ये barcode को रीड करता है। barcode क्या होता है, barcode ऐसे आपने देखा होगा कि ऐसे स्पेशल बार्स होते हैं ब्लैक कलर के, तो ये कोडेड फॉर्म में इसमें इंफॉर्मेशन होती है। लाइक ये ज़्यादातर प्रोडक्ट्स के ऊपर होता है, उनमें लाइक प्रोडक्ट का प्राइस क्या है या फिर लॉट नंबर क्या है या फिर नाम क्या है, वो इसमें सेव होता है, ठीक है। तो इसको हम इंटरप्रेट नहीं कर सकते, इसके लिए एक डिवाइस होती है जिसे हम barcode reader कहते हैं। ये barcode reader इसके ऊपर लाइट डालता है तो ये जो है ये बा, बार जो है ये रिफ्लेक्ट करते हैं लाइट को, यहाँ पे सेंसर लगा होता है तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो समझ जाता है एक barcode reader की इसमें क्या लिखा है। तो ये कनेक्टेड होता है कंप्यूटर के साथ, तो ऑटोमेटिकली कंप्यूटर में सेव हो जाता है वॉट जो भी इसमें इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो barcode reader ये है। आजकल ऐसे बार कोड्स आते हैं, इनको हम कहते हैं Q R codes. Q R मतलब क्विक रेस्पॉन्स कोड्स, तो ये जो है थोड़े से एडवांस होते हैं इससे, ठीक है। Next is O M R, optical mark reader. आपने बहुत देखा होगा ऑप्टिकल मार्क रीडर, आपने O M R based sheets fill किए होंगे। पहले जो एग्जाम्स होते थे वो OMR बेस्ड होते थे, अब कंप्यूटराइज्ड हो गए हैं, ठीक है। तो OMR का मतलब है ऑप्टिकल मार्क रीडर या फिर ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन, ठीक है। ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन मतलब कुछ मार्क्स होते हैं पेपर के ऊपर, उनको रिकग्नाइज करना। ऑप्टिकल मतलब लाइट के जरिए उनको रिकग्नाइज करना, ठीक है। ये OMR मशीन होती है, इसमें ऐसे यहाँ से डालते हैं OMR शीट को, यहाँ से ये निकलती है और ये जो है ये कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड होती है। ऑटोमेटिकली ये सेव हो जाता है कि इसका रोल नंबर क्या था, इसके कितने मार्क्स हैं, कितने सही हैं, कितने गलत हैं, ठीक है। तो ये आपको पता है कि इसमें कुछ मार्क्स होते हैं, लाइक पेन से इसमें कुछ मार्क्स हमने uh, जो स्टूडेंट होता है या फिर जो एग्जाम दे रहा होता है वो फिल करता है, तो उसको वो डिटेक्ट करता है OMR रीडर, ठीक है। तो ये आपने पता है इसमें एक लाइट बीम होती है, इसमें एक बीम ऑफ लाइट है जो इसके ऊपर डाली जाती है, ये एक OMR रीडर डालता है और वो ऑटोमेटिकली जो है वो इंटरप्रेट करता है कि कहाँ पे मार्क है कहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो इसकी एप्लीकेशन ये ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट में यूज़ होता है और वोटिंग एप्लीकेशंस में भी ये कहीं कहीं पे यूज़ होता है। O S R O C R is the next, that's optical character recognition. Optical character recognition का मतलब कैरेक्टर मतलब आपका टेक्स्ट हो गया, टेक्स्ट को रिकॉग्नाइज करना, ऑप्टिकल मतलब लाइट के जरिए। जैसे कि आपको पता होगा कि फॉर एग्जांपल आपने किसी बुक की फोटो उठाई, ठीक है, बुक ऐसे है उसकी आपने फोटो उठाई, अब वो इमेज आ गई लेकिन उसमें टेक्स्ट भी आएगा, लेकिन उस टेक्स्ट को आप एडिट नहीं कर सकते, ठीक है। अब अगर आप चाहते हो कि वो टेक्स्ट जो उस इमेज में है उसको मैं एडिट करूं या फिर जो बुक पे जो है टेक्स्ट है उसको मैं कंप्यूटर में सेव करूँ तो उसके लिए OCR चाहिए होगा। OCR मतलब ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है कि इमेज को या फिर जो ये डॉक्यूमेंट के ऊपर जो डेटा होगा इसको टेक्सचुअल फॉर्मेट में, जिसको हम कहेंगे एस्की टेक्स्ट में कन्वर्ट करने का काम जो है वो OCR करता है, ठीक है। मकसद यही है कि उस टेक्स्ट को हम एडिट कर पाएँ। तो अब ये ऐसे होता है, यूजुअली OCR reader ऐसे होता है, इसको ऐसे आप इसके ऊपर जो है मूव कर सकते हो तो वो जो है इसको रीड करेगा। लेकिन आपने देखा होगा गूगल असिस्टेंट में भी ये आता है कि अगर आप किसी फ़ोटो को, अगर कोई फ़ोटो उठाओगे जो किसी डॉक्यूमेंट की फ़ोटो होगी तो वो नीचे दिखाता है सेलेक्ट टेक्स्ट, तो आप सेलेक्ट कर सकते हो टेक्स्ट को। उसमें जो है OCR रिकग्निशन सॉफ्टवेयर होता है जो वो डिटेक्ट करता है, ठीक है। अब OCR जो है इसमें ये है कि अब हैंड रिटन आप अपने हाथ से जो भी जो लिखा है उसको भी OCR के जरिए आप रीड कर सकते हो। लेकिन ये है कि ये उतना एक्यूरेट नहीं है इसमें, मतलब इसको इंटेलिजेंट कैरेक्टर रिकग्निशन भी कहते हैं, ठीक है। तो ये भी डेवलप हो रही है, इसमें बहुत सारी जो नई नई एल्गोरिदम्स जो है वो डेवलप हो रही है। Next is magnetic ink character recognition, ये आपका MICR आ गया जो चेक्स में होता है। आपने चेक में नीचे देखा होगा एक नंबर्स लिखे होते हैं, बड़े अजीब से नंबर्स लिखे होते हैं। ये दरअसल होते हैं, ये जिस इंक से लिखे, लिखे गए होते हैं वो मैग्नेटिक इंक होती है, मतलब वो आम इंक नहीं होती, उसमें कुछ आयरन की छोटे छोटे पीसेस होते हैं, डस्ट होती है आयरन की जो कि मैग्नेटाइज होती है। तो इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन होती है जिसको रीड करता है M I C R, magnetic ink character recognition. तो ये चेक्स में ज़्यादातर यूज होता है और ये स्पेशल इंक से बना होता है। नेक्स्ट आपका smart card reader आ गया। स्मार्ट कार्ड आपके आजकल के जितने भी एटीएम्स आते हैं उनमें ऐसे चिप आते हैं, जिस भी कार्ड में आप चिप देखोगे वो मतलब है कि वो स्मार्ट कार्ड है, ठीक है। तो आप इसके बहुत सारे एप्लीकेशन एप्लीकेशन है, इसको आप मतलब आपने देखा होगा एटीएम्स में भी ये यूज़ होता है, या इसके अलावा मेमोरी कार्ड जो है वो भी एक तरह का स्मार्ट कार्ड है, या फिर आपने देखा होगा कि एक्सेस कंट्रोल, मतलब आपने बड़ी बड़ी कंपनीज में देखा होगा कि अंदर जाने के लिए बाहर जाने के लिए एक कार्ड होता है जिसको स्कैन करना पड़ता है, या फिर आपने मेट्रो में देखा होगा वहाँ पे भी ये जो है स्मार्ट कार्ड यूज़ होता है। तो इसके लिए भी एक रीडर होता है, ये भी वो रीडर जो है वो भी इनपुट वो भी Input Device है। क्यों Input Device है? क्योंकि इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, एटीएम में कुछ इन्फॉर्मेशन है, मतलब आपका अकाउंट नंबर क्या है वो आप एटीएम को नहीं बताते हो, वो ऑलरेडी इसमें है और एटीएम मशीन ऑलरेडी जो है रीड कर लेती है ऑटोमेटिकली जो भी इंफॉर्मेशन आपके इस एटीएम में होती है, ठीक है। इसलिए ये Input Device है, कंप्यूटर को आप इसके थ्रू दे सकते हो। इसमें जो है जो टेक्नोलॉजी ज़्यादातर यूज होती है वो आरएफआईडी होती है। आरएफआईडी का मतलब रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन या नियर फील्ड कम्युनिकेशन। इनका मतलब नियर फील्ड कम्युनिकेशन एनएफसी, इसकी आप हो सकता है कि इसकी फुल फॉर्म पूछे कभी। एनएफसी का मतलब कि आपको जैसे वहाँ पे जब मेट्रो में जाते हैं तो वहाँ पे उस जब अंदर जाते हैं तो वहाँ पे उसको बिल्कुल उसके पास या उसके ऊपर रखना पड़ता है। तो नियर फील्ड मतलब जब आपको बिल्कुल पास में रखना पड़े तभी जाके ये कम्युनिकेट कर पाए, ठीक है। नेक्स्ट आपका biometric sensor. बायोमेट्रिक में आपके ऐसे ट्रेड्स आते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो, जो यूनिक होते हैं, जिनको आप यूज़ कर सकते हो आइडेंटिफिकेशन के लिए। जैसे आपकी फिंगरप्रिंट हो गई, फिंगरप्रिंट आपकी यूनिक होती है तो इसको हम यूज़ कर सकते हैं ऑथेंटिकेशन के लिए, या फिर ये देखने के कंप्यूटर इसको ये आ, आ, मतलब अगर आप कंप्यूटर को ऑथेंटिकेट करना होगा कि जो पर्सन एक्सेस कर रहा है ये राइट पर्सन है या नहीं, तो वो बायोमेट्रिक आपका फिंगरप्रिंट यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो इसके लिए कुछ ये सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। तो बायो जो बायोमेट्रिक्स होते हैं ये फेस रिकग्निशन हो सकता है, फिंगरप्रिंट हो सकता है, हैंड हो सकता है, हैंड जियोमेट्री, आयरिस या डीएनए हो सकता है। इसके अलावा कुछ बिहेवियरल बायोमेट्रिक्स भी हो सकते हैं जिनमें आपका की स्ट्रोक, मतलब हर एक का टाइप करने का अंदाज़ अलग होता है, ठीक है। तो उस आपके टाइप करने के अंदाज पे भी आ, जो कंप्यूटर है वो आपको पहचान सकता है, ठीक है। इसके अलावा सिग्नेचर और वॉइस जो है ये भी बिहेवियरल बायोमेट्रिक में आते हैं। Scanner is the next input device. तो scanner का काम होता है कि जो डेटा होगा in the form of image जो एक पेपर पेपर के ऊपर होगा, पेपर या डॉक्यूमेंट को डिजिटल फॉर्म में सेव करने के लिए scanner होता है। तो scanner क्या करता है, ये एक पेपर या फिर डॉक्यूमेंट को सेव करता है इन the digital form. ये भी एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है, मतलब लाइट के प्रिंसिपल पे ये काम करता है। और ये डॉक्यूमेंट्स जैसे डॉक्यूमेंट्स होंगे वैसे ही उसकी एग्जैक्ट, जैसे जैसे हम फोटो लेते हैं, scanner भी एक आप कह सकते हो एक कैमरा जैसे ही होता है ये, लेकिन ये जो है ये एग्जैक्ट उस डॉक्यूमेंट की बराबर जैसा डॉक्यूमेंट होता है वैसी इमेज लेता है और उसको फिर सेव करता है फिर डिजिटल फॉर्म में, ठीक है। और scanner जो है ये ग्रे स्केल हो सकते हैं या फिर कलर मोड में हो सकते हैं, मतलब ये दोनों ब्लैक एंड व्हाइट भी हो सकता है और कलर्ड भी हो सकता है। scanner के दो टाइप्स हो सकते हैं, हैंड हेल्ड और फ्लैट बेड। हैंड हेल्ड ऐसे होते हैं कि मतलब अगर किसी डॉक्यूमेंट को आपको स्कैन करना है तो उस डॉक्यूमेंट के ऊपर आपको मल्टीपल पासेस में, मतलब अगर मुझे इसको स्कैन करना है, ये एक डॉक्यूमेंट है फॉर एग्जांपल, तो मैं हैंड हेल्ड scanner पैसे पहले ऐसे एक पास में ऐसे मूव करूंगा, फिर इस लाइन को मैं स्कैन करूंगा, फिर इस लाइन को स्कैन करूंगा। तो ये जो है हैंड हेल्ड होते हैं, ये छोटे होते हैं और इनको मल्टीपल पासेस में हम एक डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकते हैं। नेक्स्ट are flat bed. Flat bed जो होते हैं बड़े होते हैं, इनमें ऐसे डॉक्यूमेंट को आप रखते हो, ऊपर से इसको बंद कर देते हो और ये ऑटोमेटिकली जो है आपके पूरे डॉक्यूमेंट को स्कैन करेगा। नेक्स्ट आपके ड्रम स्कैनर्स आते हैं। ड्रम स्कैनर्स में जो है डॉक्यूमेंट यहाँ से डालते हो, यहाँ पे एक ड्रम होती है, सिलेंडर होता है जो मूव होता है और डॉक, आपका डॉक्यूमेंट जो यहाँ से रोल होके नीचे से निकलता है और स्कैन हो जाता है, ठीक है। तो रोलिंग ड्रम या फिर ड्रम scanner और फ्लैट बेड में यही फ़र्क है। फ्लैट बेड में आपको एक ही जगह पर रखना पड़ता है ना, जो डॉक्यूमेंट है वो मूव नहीं करता, यहाँ पे मूव करता है रोलिंग बेड के, रोलिंग ड्रम के साथ साथ। और हैंड हेल्ड में आपको मल्टीपल पासेस में scanner जो है आपका स्कैन करता है, ठीक है। माइक्रोफोन अगर आपका इनपुट वॉइस की या फिर स्पीच की शक्ल में होगा, अगर आप चाहते हो कि आपकी वॉइस जो है वो सेव हो जाए कंप्यूटर में या फिर कंप्यूटर तक आपकी वॉइस पहुंचे, तो उसके लिए आपके आपको जो Input Devices चाहिए उसको हम माइक्रोफोन कहते हैं या फिर जिसे हम Mic भी कहते हैं। तो Mic Mic का काम है वॉइस इनपुट को कंप्यूटर तक पहुंचाना, ठीक है। तो इससे आप डिजिटल फॉर्म में या फिर डिजिटल ऑडियो सेव कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इसके लिए एक स्पेशल हार्डवेयर की ज़रूरत पड़ती है जिसे हम साउंड कार्ड कहते हैं। तो माइक्रोफोन जो होता है वो कनेक्टेड होता है एक साउंड कार्ड के साथ। तो साउंड कार्ड का कार्ड का यही आ, काम होता है कि वो आपकी वॉइस को कन्वर्ट करता है डिजिटल फॉर्म में। तो यूजुअली ये आजकल स्पीच रिकग्निशन सॉफ्टवेयर जो होते हैं, स्पीच रिकग्निशन सॉफ्टवेयर मतलब जो कि आपकी वॉइस को टेक्स्ट में कन्वर्ट करें। फॉर एग्जांपल अगर मैं अभी माइक्रोफोन बोलूँगा, जैसे आप गूगल में आजकल करते हो ऊपर वो Mic आता है तो उस पर क्लिक करते हो तो आप बोलते हो हे गूगल, तो ऑटोमेटिकली हे गूगल टाइप करता है, तो उसके लिए स्पीच रिकग्निशन सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसके लिए भी जो है Mic की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ माइक्रोफोन्स होते हैं। आजकल आप ईयरफोन होगा आपके पास तो उसमें भी Mic होती है, ऐसे भी माइक्रोफोन्स होते हैं, ठीक है। webcam, अगर आपको कोई विजुअल है आपके पास, कोई आप फोटो है, फोटो लेना चाहते हो या फिर आप वीडियो कैप्चर करना चाहते हो, उसके लिए webcam होता है, ठीक है। आ, और कंप्यूटर जो होता है यूजुअली उसके साथ होता है, लैपटॉप में ऊपर लगा होता है या फिर डेस्कटॉप में भी होता है, लेकिन कुछ के साथ नहीं होते, तो आप अटैच भी कर सकते हो, यूएसबी केबल के थ्रू उसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसके आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या फिर ऑनलाइन चैटिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें आप यूएसबी पोर्ट के थ्रू या फिर आप फायर वायर पोर्ट के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो अगर आपके पास अटैच्ड ऑलरेडी नहीं है webcam. तो I think that's it for this video. Next part में हम आउटपुट Devices को देखेंगे।